ओके वेलकम स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका फिर से एक बार। ठीक है यार, आज थोड़ा सा अच्छा टॉपिक पढ़ने वाले हैं हम लोग। जीपी और एपी पढ़ने के बाद एक नया टॉपिक आपके पास लेकर आ रहे हैं, वो है आपका, वो ये है डियर, क्या है? Sum to n terms of some special series. ठीक है, sum to n terms of some special series. ठीक है भैया, अब Special Series क्या होती हैं उसके लिए अभी आपके क्वेश्चंस में आने वाले हैं, तो उसकी बात करेंगे। फ़िलहाल जो खास चीज़ें मैं यहाँ पे इन्वॉल्व करने वाला हूँ, है ना, सम टू एन टर्म्स के लिए, उनकी बात पहले कर लेते हैं, उसके बाद जाके हम लोग अपने आगे के काम पे आएंगे। ठीक है डियर, तो यार कुछ <clears throat> सीरीज़ जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ आपके लिए वो ये है। पहली तो sum to n natural numbers, natural numbers, sum to n natural numbers. ठीक है, अब अगर नेचुरल नंबर्स के सम की बात करें भाई, है ना, नेचुरल नंबर्स के सम की बात करें तो आपको ये पता है dear, one plus two plus three plus four plus and so on and so on and so on up to n तक। और ये आपको एपी से इसका सम आपने निकाल रखा है, क्या होता है, n n plus one upon two होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, हमारे पास पहला तो सीक्वेंस ये आएगा, इसका यूज़ करेंगे और इसको बेसिकली हम रिप्रेजेंट करेंगे डियर सिग्मा एन से। ठीक है, इसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, सिग्मा एन से। ये sigma n equal to n n plus one upon two, अपने पास पहली काम की चीज़। ठीक है, जहाँ भी आपको वन से लेकर प्लस एन तक का सम दिख जाएगा उसको सिग्मा एन बोल के हम उसको क्या लिखेंगे dear, n n plus one upon two लिखेंगे। इतनी बात आपको समझ में आई। ठीक है, अच्छा, उसके बाद अगला तुम्हारे पास आता है sum of squares of the first n natural numbers. ठीक है, sum of, sum of squares of the first n natural numbers, natural numbers. ठीक है, अपन ने इनका सम निकालना है। Sum of squares of first n natural numbers क्या हुआ फिर बताओ, ये हुआ डियर वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का square plus up to so on plus कहाँ तक, एन स्क्वायर। ठीक है, ये आपके पास स्क्वायर नेचुरल नंबर्स का सम है। और ये आपका होता है n n plus one into two n plus one upon six.
<clears throat> इसको लिखते हैं ऐसा, ठीक है। फिलहाल हमारे पास केवल इसका यहाँ यूज़ है, फॉर्मूला यूज़ होगा, अगर आप चाहें तो इसको कैसे प्रूफ किया है वो बुक में देख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल हम यहाँ केवल इसको अप्लाई करेंगे, ठीक है। और ये स्क्वायर नेचुरल नंबर्स के सम को हम दिखाते हैं इससे, सिग्मा एन स्क्वायर से। क्या हो जाएगा फिर ये n n plus one into two n plus one upon में कितना सिक्स। ये अपने पास आई दूसरी काम की चीज़, ठीक है, इसका हम इस्तेमाल करेंगे यहाँ पे, ओके। अच्छा, तीसरा तुम्हारे पास सामान लेकर आ रहे हैं <clears throat> वो है आपके पास sum of cube of first n natural numbers, ठीक है। तीसरी चीज़ हम लिखेंगे यहाँ पे, वो लिखेंगे क्या, थर्ड आपके पास टर्म लिख रहा हूँ, sum of, sum of cubes of first n natural numbers, ठीक है। फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स के क्यूब का सम, भाई वो क्या होगा, ये होता है one cube plus two cube plus three cube plus up to so on plus n cube, ठीक है डियर। ये आपका होता है n n plus one upon two whole square, बस मतलब जो सिग्मा एन था आपका उसका होल स्क्वायर, ठीक है, n n plus one upon two whole square. Okay dear, अब इसको दिखाया कैसे जाए, इसको दिखाया जाए ऐसे, sigma n cube equal to n n plus one upon two whole square. ये अपने पास आई तीसरी कीमती चीज़, बहुत ही कीमती, ठीक है डियर। ये तीन कीमती सामान मेरे पास आए और इन तीनों का इस्तेमाल हम तरीके से करेंगे और अपने पास स्पेशल सीरीज़ के सम को लिखेंगे डियर। इतनी बात समझ में आ गई है तो नोट करें, फिर हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं। चल भाई क्वेश्चन आते हैं फिर। 9.4 एक्सरसाइज तुम्हारे पास आई, ठीक है, एक्सरसाइज 9.4 तुम्हारे पास आ रही है। तो देखो क्वेश्चन तुम्हारे पास है इसका पहला क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन, बहुत इजी क्वेश्चन तुम्हारे पास डियर आने वाले हैं, ठीक है। आपको एक सम दिया है, क्या दिया है, one into two plus two into three plus three into four plus four into five plus and so on, ठीक है डियर। आपने इसका एन टर्म्स का सम निकालना है। क्वेश्चन है find the sum to n terms of the following series. यार सम टू एन टर्म्स निकालना है भाई, कैसे आएगा क्या आएगा, उसके लिए सबसे पहला काम तुम्हें जनरल टर्म चाहिए। हमेशा हर सीरीज का जनरल टर्म, एन टर्म, ठीक है, वो निकालें। और इसको निकालने के लिए सबसे इजी तरीका है, आप इसमें पैटर्न ऑब्जर्व करो। इसका पहला टर्म वन, इसका सेकंड टर्म, इसका सेकंड का फर्स्ट टर्म टू, फिर क्या है थ्री, फिर क्या है फोर, चलते रहा एन टर्म क्या आएगा, एन आएगा, ठीक है। तो पहले काम करते हैं, हम इसका जनरल टर्म लिखेंगे।
General term of the series, ठीक है। जनरल टर्म ऑफ द सीरीज लिखेंगे डियर तो क्या होगा, उसको दिखाते हैं बेसिकली हम ए एन से हैं, ठीक है, ये आपका ए एन हुआ। अब देखो इसका पहला टर्म वन है, इसका दूसरा, दूसरे टर्म का फर्स्ट टर्म आपका वन है, तीसरे का फर्स्ट टर्म आपका वन है, चौथे का फर्स्ट टर्म आपका वन है, तो एन टर्म का फर्स्ट टर्म क्या होगा आपका, एन होगा ऑब्वियसली, ठीक है। और उसके बाद अगले टर्म की बात करते हैं। अगला टर्म पिछले वाले से एक ज़्यादा, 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 तो एन टर्म पिछले वाले से एक ज़्यादा, यानी कि N into N plus one, ये इसका जनरल टर्म आया डियर, ठीक है। और अदरवाइज आप ए पी के यूज़ के भी निकाल सकते हैं। लास्ट टर्म के लिए one plus two plus three plus आप, आपका चलते रहेगा one comma two comma three comma करके ब्रैकेट में, उसके बाद फिर two comma three comma A P के लिए एन टर्म निकाल के काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको पैटर्न दिख गया तो आप सीधे सीधे, ठीक है, first term second term third term fourth term N term तक एन आएगा। अगला वाला पिछले से एक ज़्यादा है तो अगला एन प्लस वन आएगा ऑब्वियसली, ठीक है। लो भाई ये तो आपके पास क्या आ गया, एन टर्म आ गया। एन टर्म आने के बाद थोड़ा सा इसको सलीके से पेश करते हैं, काम बनने वाला है। देखो मैं इसको लिखने वाला हूँ A N equal to N square plus कितना आपका एन लिख सकते हैं, ठीक। अच्छा जनरल टर्म अगर आपके पास आ गया तो इसके बाद इसका सम करने की बारी आती है। अब सम कैसे करोगे, ऐसा सीधे सीधे देयरफॉर सम सिग्मा नोटेशन इसका जो आएगा वो ले लो, sigma A N equal to sigma N square plus sigma N, ठीक है, क्लियर हुई बात। अब भैया जनरल टर्म का अगर हम सम कर रहे हैं तो वो बेसिकली होता है आपका S N, sigma of A N जहाँ भी दिख जाएगा आपको उसको क्या बोलोगे आप, एस एन। ये सम टू एन टर्म्स को दिखाता है जनरल टर्म का सम, ठीक है। सिग्मा एन स्क्वायर का फॉर्मूला क्या था, N N plus one into two N plus one upon में कितना सिक्स, और सिग्मा एन का फॉर्मूला क्या था, N N plus one upon two, ठीक है। बस अपने को ये सॉल्व करना है, और सॉल्व करने के लिए आप जितना इजी वे हो वो तरीका अप्लाई करो। पहले देखो कि आप कॉमन क्या क्या दिखाई पड़ रहा है, और जाहिर है कॉमन तुम्हें क्या दिखाई पड़ रहा है, N N plus one upon two आपका कॉमन है। बताओ अंदर क्या मिलेगा, एक तो मिलेगा टू एन प्लस वन, ठीक है, अपॉन से टू बाहर आ गया तो थ्री बचेगा, ठीक है, और यहाँ पे आपका वन बचेगा, ठीक है दोस्त, क्लियर हो गई बात, ओके। अब क्या करें, अब सॉल्व करना है, बस सिंपल है। एस एन तुम्हारे पास आने वाला है, एस एन इक्वल टू कितना आ जाएगा, N N plus one upon two, यहाँ पे कितना आएगा एलसीएम लेकर two N plus one plus कितना आपका थ्री अपॉन में कितना आपका थ्री, ठीक है डियर। इतना इतना आने के बाद अगली कहानी क्या होगी, S n equal to n n plus one upon two into two n plus four upon में कितना आपका आएगा, थ्री आएगा। यहाँ से टू कॉमन लेकर इस टू से उड़ाएंगे तो बताओ एस एन कितना मिलेगा, n n plus one into n plus two upon में कितना आपके पास आ गया, थ्री आ गया। ठीक है, यहाँ से टू कॉमन लिया और टू से ये कैंसिल हो गया तो बचा आपके पास ये सम है, एन टर्म्स का सम, ऐसे आता है। ठीक है डियर, इसको पूरा करो और उसके बाद अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, तुम्हारे पास one into two into three, S N तुम्हारे पास है one into two into three plus two into three into four plus three into four into five plus चलते रहा। अरे पॉइंट मत कहना, इसको प्लस कहते हैं, इसको इंटू कहते हैं, ध्यान रखना यहाँ पे। ठीक है, अब भाई इसका सम निकालने के लिए फिर से क्या चाहिए तुम्हें, इसका जनरल टर्म चाहिए। चलो जनरल टर्म लिखते हैं इसका, general term of the series. चलो डियर जनरल टर्म बताओ क्या आएगा, बोलो बोलो जल्दी बोलो। ए एन इक्वल टू ये आएगा तुम्हारे पास, देखो पहला वन, फिर इसका पहला टू, इसका पहला थ्री है ना, अगले का पहला फोर होगा, एन ए टर्म का पहला क्या होगा, एन होगा। ठीक हो गया। अगला देखो टू पिछले वाले से एक ज़्यादा, अगला थ्री पिछले वाले से एक ज़्यादा, अगला फोर पिछले वाले से एक ज़्यादा, तो एन के बाद क्या आएगा, ऑब्वियसली एन प्लस वन आएगा। अगला देखो थ्री पिछले वाले से एक ज़्यादा, फिर फोर पिछले वाले से फिर से एक ज़्यादा, फाइव पिछले वाले से एक ज़्यादा, तो यहाँ पे कहीं एन प्लस वन आ रहा है तो उसके बाद क्या आएगा, एन प्लस टू आएगा ऑब्वियसली। ठीक है, क्लियर है ना डियर? देखो एन के बाद उससे एक प्लस करके आ रहा है, अगला क्या आ रहा है, उससे प्लस वन करके आ रहा है, तो ये आपके पास जनरल टर्म आ गया। ठीक है दोस्त, अच्छा जनरल टर्म आ गया तो इसको थोड़ा सलीके से लिखोगे। सलीके से कैसे लिखोगे, मल्टीप्लाई कर लो, ए एन इक्वल टू आपके पास आएगा एन, ये कितना आ जाएगा n square plus two plus one three n plus कितना आपका टू वन जा टू। ठीक है, तो आपको ये कुछ ऐसा मिलेगा, कैसा मिलेगा, n cube plus three n square plus कितना आपका टू एन। लो भाई ये मेरे पास आ गया ए एन। अब क्या करना है मुझे, सम निकालना है, निकाल लो sum. Therefore sum S n equal to क्या होता है भाई, S n sigma A n, sigma A n होता है तो सिग्मा सम ले लो, सिग्मा एन क्यूब प्लस ये थ्री कॉन्स्टेंट है इसको बाहर रखो और सिग्मा के साथ एन स्क्वायर लिखो ऐसे। ठीक है, प्लस टू को बाहर रख दो, सिग्मा एन लिखो ऐसा। बात समझ में आई इतनी? यार इतना आने के बाद अब तुम्हें तीनों के फॉर्मूले पता है, तीनों के फॉर्मूले पर लगाओ और काम करते हैं, बताओ कितना मिलेगा।
एन क्यूब क्या होता है? N n plus one upon two का whole square plus three sigma n square क्या होता है? N n plus one into two n plus one upon में कितना आपका सिक्स होता है, थ्री से उड़ाओ टू जा बार प्लस टू सिग्मा एन क्या होता है? N n plus one upon two. हालांकि उड़ रहा है लेकिन नहीं उड़ाता हूँ, कॉमन लेने में ईजी होगा, ठीक है। सब में एक बड़ी बढ़िया सी चीज़ कॉमन आ रही है, क्या आ रही है dear? N n plus one upon two आपका कॉमन आया, बताओ क्या मिलेगा? होल स्क्वायर था, एक और बच जाएगा, n n plus one upon two बच जाएगा, plus n n plus one upon two आया तो टू एन प्लस वन बच जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे पूरा बाहर आया तो क्या बचेगा? केवल टू बचेगा। लो भैया अब तो आसान है सॉल्व करना, ठीक है, पिद्दी सा हो गया अब तो ये, ठीक। लो dear, n n plus one upon two, यहाँ पे एलसीएम लिया जाए तो क्या मिलेगा? टू एलसीएम मिलेगा, यहाँ पे इंटू कर दो एन स्क्वायर प्लस कितना आपका n plus four n plus कितना आपका टू प्लस कितना आपका फोर। लो भैया, ठीक है, बहुत ही हल्का सा मक्खन क्वेश्चन है डियर, छिक्कल सा क्वेश्चन है, ओके। क्या मिल जाएगा? N n plus one upon two into n square plus कितना एन, फाइव एन प्लस कितना सिक्स अपॉन में कितना आपका टू, शायद फैक्टर हो रहे हैं इसके, ठीक है, फैक्टर हो रहे हैं तो फैक्टर करने की हुई, हम्म, क्या मिल जाएगा? ये मिल जाएगा n n plus one upon, ये टू टू जा फोर हो जाएगा, यहाँ लगा देता हूँ, और यहाँ पे फैक्टर करने के बाद n square plus three two जा सिक्स हो रहा है ना, थ्री एन प्लस कितना एन, टू एन प्लस कितना आपका सिक्स, कितना मिलेगा? N n plus one upon four into n common लेकर n plus three plus two common लेकर कितना आपके पास आएगा? एन प्लस थ्री। और बड़े बढ़िया ढंग से आपको इसका जवाब मिल गया। क्या मिल गया डियर? ये मिल गया, देखो ये मिल गया एन एन प्लस वन, यहाँ पे क्या कॉमन है? एन प्लस थ्री के बाद एन प्लस टू बच जाएगा और एन प्लस थ्री अपॉन में कितना आपके पास आ गया? फोर आ गया। लो भाई बस आंसर सम आ गया तुम्हारे पास। देखो कितना आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है डियर। इसको करें, अगले पे आते हैं फिर। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है तुम्हारे पास भाई, क्या है भाई, क्या है, क्या है, बड़ा गजब सा है ये भी। एस एन इक्वल टू आपके पास आ रहा है थ्री इंटू वन स्क्वायर, फिर plus five into two square plus seven into three square plus up to so on, ये चलते रहा। अब इसका जनरल टर्म बड़ा गजब आने वाला है। देखो अगर मैं इसके जनरल टर्म की बात करूं, जनरल टर्म की बात करूं तो वो क्या आएगा, ध्यान से देखना। ए एन इक्वल टू, पहले इसकी बात बाद में करूंगा, मैं इसको देखो, one square, two square, three square, four square, five square, so on चलते रहेगा। एन स्क्वायर तो आने वाला ही है, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा उसकी बात अभी करते हैं। यहाँ पे बाहर पे क्या आने वाला है, इंटू में एन स्क्वायर आने वाला है।
ठीक है, दिख रहा होगा साफ साफ। सेकेंड टर्म इसका वन स्क्वायर है, इसका सेकेंड टर्म टू स्क्वायर है, इसका सेकेंड टर्म थ्री स्क्वायर है, अगला फोर्थ फोर स्क्वायर होगा, ठीक है, अगला फाइव स्क्वायर होगा, एन टर्म का एन स्क्वायर होगा। यहाँ पर देखो क्या आएगा, पहले थ्री है, फिर फाइव है, फिर सेवन है, तो ये ऐसा कुछ होगा three comma five comma seven comma so on up to n term. क्या दिख रही है, ए पी, यानी कि ए पी का एन टर्म होगा ऑब्वियसली यहाँ पे, ठीक है। तो भाई ए एन क्या आएगा तुम्हारे पास, A plus n minus one into D, n minus one into कितना डी आपका है, फाइव इंटू एन स्क्वायर, यही होगा, ठीक है। तो भाई ए एन कितना आएगा तुम्हारे पास, three plus two n minus two into कितना आपका एन स्क्वायर, और यहाँ से आपको बड़ा बढ़िया सा मिल गया कितना, one plus two n into कितना एन स्क्वायर। लो भैया ये एन टर्म आ गया। सलीके से पेश करेंगे तो ए एन कितना मिल जाएगा तुम्हें, अंदर पटक दो टू एन क्यूब प्लस कितना आपका एन स्क्वायर। लो भैया ये मैं क्या लेकर आ गया, ए एन लेकर आ गया, ठीक है। अब ए एन जब आ गया है तो अब तो बड़ा आसान सॉल्व करना है इसको फिर अब, ठीक है यार। अब जब मैं सम निकालने की बात कर रहा हूँ तो तुम्हें पता है क्या करना है, सम एस एन इक्वल टू क्या होता है, सिग्मा ऑफ ए एन होता है। समेशन ले लो, कितना आएगा, two sigma n cube plus कितना सिग्मा एन स्क्वायर, यही होगा, ठीक है। रख डालो वैल्यू, आपको सारी वैल्यू पता है। क्या मिलेगा dear, two n n plus one upon two whole square, ठीक है, प्लस ये कितना हो जाएगा, n n plus one into two n plus one upon में कितना आपका आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। लो भैया क्या करें इसमें, अब n n plus one upon two common ले डालो, n n plus one upon two में कॉमन लाया तो यहाँ कितना बचेगा, two into n n plus one upon two एक और बच जाएगा, और यहाँ बच जाएगा आपका two n plus one upon three बचेगा, ठीक है भैया। एलसीएम ले लो और आपको जवाब मिल जाएगा इसके बाद पूरा, ठीक है। चलो टू से टू तो साफ हो रहा है, तो ये कितना मिल रहा है, n n plus one upon two, और ये मिल जाएगा तुम्हारे पास एलसीएम लेकर कितना, three n into n plus one plus कितना आपका, बोलो कितना, टू एन प्लस वन आएगा, ठीक है। ओके, अब क्या, अब ये, अब तो आसान हो गया है ना, n n plus one upon two, फिर कितना डियर, यहाँ पे आएगा तुम्हारे पास three n square plus three n plus कितना टू एन प्लस कितना आपका वन, अपॉन में कितना आ गया आपका थ्री आ गया, ठीक। फाइनल काम करते हैं, तो ये कितना मिल जाएगा तुम्हें, ये मिल जाएगा n n plus one upon two into ये आ जाएगा तुम्हारे पास थ्री एन स्क्वायर प्लस कितना फाइव एन प्लस कितना आपका वन अपॉन में कितना थ्री। सलीके से लिख लो, फैक्टर नहीं हो रहे शायद इसके। N n plus one into three n square plus कितना फाइव एन प्लस कितना वन अपॉन में कितना आपका आ गया सिक्स आ गया। ये तुम्हारा आंसर हो गया। ठीक है, आसान सा। फैक्टर जब होंगे तो फैक्टर करना, नहीं तो छोड़ देना उसको इतना ही। ठीक है, इतना करें। चलें अगला क्वेश्चन देखें। अगला फोर्थ है तुम्हारे पास, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट, शानदार सा। ठीक है, one upon one into two plus one upon two into three plus one upon three into four, इस टाइप के कंपटीशन में भी पूछे गए हैं, तो ध्यान रखना इसको। तो मैं, मैं एक बड़े शानदार तरीके से बताता हूँ। ठीक है, देखो अब ये कैसे करना है, पहले तो इसका जनरल टर्म लिखते हैं, उसके बाद जाके इसको आगे इम्प्लीमेंट करेंगे। ठीक है डियर, मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ, फिर देखो क्या कर रहा हूँ। S n equal to one upon one into two plus one upon two into three plus one upon three into four, एक और लिख रहा हूँ, plus one upon four into five, और प्लस कहानी आपकी चलते रही यहाँ पे। बताओ क्या आएगा, वन अपॉन तो सब में चल रहा है, जनरल टर्म में भी वन अपॉन चलेगा। अपॉन में देखो one two three four, N H में क्या आएगा, एन टू पिछले से एक ज़्यादा, थ्री पिछले से एक ज़्यादा, फोर पिछले से एक ज़्यादा, तो एन के बाद क्या आएगा, एन प्लस वन आएगा। ऑब्वियसली ये आपका जनरल टर्म है। ठीक है, अब देखो करना क्या है इसमें, आप वैसे भी कर सकते हैं पिछले तरीके से, लेकिन उसमें एक टर्म आती है पार्शियल फ्रैक्शन वाला, तो उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे ट्वेल्थ में। फिलहाल यहाँ पे तरीका बड़ा सही है। ठीक है, कंपटीशन के लिहाज से भी आपको हेल्प करेगा। देखो क्या करना है, अब एक जुगाड़ लगाते हैं। एस एन इक्वल टू, देखो ये जो वन है ये इन दोनों का डिफरेंस है, टू में से वन गया वन, ये वन इन दोनों का डिफरेंस है, ये वन इन दोनों का डिफरेंस है, ये वन इन दोनों का डिफरेंस है, और ये वन इन दोनों का डिफरेंस है। चेक कर लो। ठीक है, दिख रहा है। तो मैं इस वन को इस डिनोमिनेटर के डिफरेंस की टर्म पे लिखूंगा हर एक फ्रैक्शन के। ठीक है, इसको मैं लिख सकता हूँ टू माइनस वन अपॉन में कितना वन इंटू टू, कोई दिक्कत नहीं है। इसको मैं लिख सकता हूँ थ्री माइनस टू अपॉन में टू इंटू थ्री, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस इसको मैं इसके डिफरेंस की टर्म लिख सकता हूँ फोर माइनस थ्री अपॉन में थ्री इंटू फोर, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर इसको लिख सकता हूँ मैं फाइव माइनस फोर अपॉन में फोर इंटू फाइव, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आई। इस वाले को लिख सकता हूँ डियर कितना n plus one minus n upon में कितना आपका एन एन प्लस वन। क्या लिख सकते हैं ऐसा, कोई दिक्कत ना समझने में। ठीक है, अब क्या करूँ, अब तो देखो कमाल, देखो क्या होता है, गजब गजब आने वाले हैं इसमें टर्म्स। ठीक है, देखो ये एक टर्म है, इसको मैं दो बनाना चाहता हूँ, कैसे बनाऊँ, बांट दो। कैसे बांटोगे, Two upon one into two minus one upon one into two plus इसको भी दो बनाओ, three upon two into three minus two upon two into three, ठीक है, सेपरेट कर रहा हूँ उसको अब, ओके। प्लस ऐसे इसको बनाओ, four upon three into four minus three upon three into four, इसको बनाओ five upon four into five minus four upon four into five, और कहानी चलती रही, ठीक है, चलते रही। यहाँ बताओ, यहाँ लिख रहा हूँ इसको मैं, n plus one upon n n plus one, ठीक है, minus n upon n n plus one, लो भैया सेपरेट कर दिया, ठीक है। ये आपका एक टर्म था, देखो इसके दो बना दिए, इसके दो बना दिए, इसके दो बना दिए, इसके दो बना दिए, ठीक है, और इसके दो बना दिए। बात समझ में आई इतनी, ठीक। अब क्या करें, अब बड़ा गजब होने वाला है, बहुत गजब होने वाला है। देखो क्या होने वाला है, ये टू से टू साफ हो जाएगा, ये थ्री से थ्री साफ हो जाएगा, टू से टू साफ हो जाएगा, फोर से फोर साफ, थ्री से थ्री साफ, फाइव से फाइव, फोर से फोर, एन प्लस वन से एन प्लस वन, एन से एन, ठीक है। अब जो तुम्हारे पास नंबर्स बच रहे हैं वो क्या-क्या बच रहे हैं देखो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत गजब क्वेश्चन है, ध्यान रखना इसका। ऐसे तुम्हारे पास आ रहा है, यहाँ बच रहा है वन माइनस हाफ, ठीक है, पहला हिस्सा, ठीक, मैं हर टर्म को अलग-अलग, अ, उससे लिखने की कोशिश करता हूँ, ठीक। दूसरा हिस्सा तुम्हारे पास आ रहा है one by two minus one by three, ठीक है। तीसरा हिस्सा तुम्हारे पास आ रहा है one by three minus one by four, ठीक हो गया। हर टर्म को देखो तुम्हें कुछ अभी ऑब्जर्वेशन देखने को मिलेगी बहुत शानदार सी, ठीक है डियर। उसके बाद तुम्हारे पास अगला आ रहा है one by four minus one by five, और कहानी चलती रह रही है, ठीक है, चलती रह रही है। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, प्लस लास्ट टर्म तुम्हारे पास आ रहा है, क्या आ रहा है डियर, वो कुछ ऐसा आ रहा है वन बाई एन और minus one by n plus one, ठीक है। अभी बताता हूँ अलग अलग रंग से क्यों लिखा, ठीक है, क्योंकि सारे टर्म्स हैं तुम्हारे पास, क्या क्या बचने वाला है, क्या क्या उड़ने वाला है, तुम्हें देखने को मिल रहा होगा। देखो अब कमाल हो रहा है। जो हमारे पास पहला टर्म था भाई, इसके जो दूसरे वाले भाई साहब हैं माइनस वन बाई टू, वो अगले के प्लस वन बाई टू से बढ़ लेंगे, ठीक है। और दूसरे टर्म के माइनस वन बाई थ्री भाई साहब जो हैं वो अगले के वन बाई थ्री से बढ़ लेंगे, ठीक है। इसका अगला माइनस वन बाई फोर अगले के प्लस वन बाई फोर से बढ़ लेगा, ऐसे ही माइनस वन बाई फाइव अगले के प्लस वन बाई फाइव से बढ़ लेगा, और ये कहानी चलती रहेगी। ध्यान से देखो कहाँ तक चलेगी।
हो क्या रहा है, ऑब्जर्वेशन करो, पिछले वाले का सेकेंड टर्म अगले वाले के फर्स्ट टर्म से बढ़ रहा है, हर बार वही हो रहा है। देखो पिछले टर्म का सेकेंड टर्म अगले वाले के फर्स्ट टर्म से साफ हो रहा है, पिछले वाले का सेकेंड टर्म अगले के फर्स्ट टर्म से साफ हो रहा है। तो बताओ ये किससे साफ हुआ होगा, अपने पीछे वाले से साफ हुआ होगा, ठीक है। अगले का फर्स्ट टर्म पिछले के सेकेंड टर्म से साफ हो रहा होगा, कहीं यहाँ minus one by two one by N आ रहा होगा, उससे ये साफ हो रहा होगा, ठीक है। तो यार देखो इसके लिए कोई पिछला टर्म नहीं है जो इसको उड़ाए, और इसके लिए कोई अगला टर्म नहीं है जो इसको उड़ाए, ठीक है। क्या हुआ यार, गजब है ना क्वेश्चन, बहुत शानदार क्वेश्चन है। इसके लिए कोई पिछला टर्म नहीं है जो इसको उड़ाए, और इसके लिए तो कोई अगला टर्म प्लस वाला नहीं है जो इसको उड़ाए। तो मेरे पास ये दो बच गए, one minus one upon one plus N आपका बच गया, ठीक है। अब ये अगर तुम्हारे पास बच गया तो सम भी आ गया डियर। एलसीएम लो, N plus one minus one upon में कितना आया आपका एन प्लस वन, वन से वन उड़ाओ तो क्या मिलेगा, N upon N plus one तुम्हारा सम है। लो भाई साहब, ये बहुत शानदार सा क्वेश्चन तुम्हारे पास कंप्लीट हुआ, ठीक है। इसको पूरा करो, इसके बाद के जो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग हैं वो अपने अगले वीडियो में करेंगे, ठीक है डियर। अभी के लिए इतना काफ़ी है, इतना आप बना लीजिए, नोट कर लीजिए, ओके।